अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ orange jam की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो ये बहुत सिंपल और इजी सी रेसिपी है। सबसे पहले जो किन्नू लिए उनके छिलके उतार लेंगे और जो उसके ऊपर वाइट कलर का छिलका लगा होता है बारीक बारीक वो भी उतार लें। अब यहाँ पे सारे किन्नू जो है उनको जग में डाल के अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करें आधा कप और इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लें। अब यहाँ पे लेंगे स्ट्रेनर और अच्छी तरह से छान लेंगे। जो है ऑरेंज जूस उसको अलग कर लेंगे। तो ये देखें सिंपल सी रेसिपी है, आसानी से आप घर में जो है orange jam बना सकते हैं। तीन चीज़ों की ज़रूरत है, एक gelatin powder, किन्नू और साथ में आपको चाहिए चीनी। तो चीन तीन चीज़ों से जो है orange jam जो है आसानी से घर में बन जाता है। अब ये देखें अच्छी तरह से जो है जूस उसको अलग कर लिया। तो उसको पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे और इसमें ऐड कर देंगे एक कप भर के एक कप चीनी। इसको पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे पहले। एक से दो दफ़ा जो है बॉयल आ जाए तो फिर इसको लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे। इस जैम को जो है आप एक से दो महीने के लिए फ्रिज में रख के इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये ख़राब नहीं होगा, ठीक रहेगा, बिल्कुल ही अच्छा टेस्ट भी रहेगा। तो यहाँ पे जो gelatin powder है वो एक खाने का चम्मच ऐड करेंगे, आधा कप गर्म पानी में इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। गर्म पानी में ऐड करेंगे तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो अब इसको ऐड करेंगे जैम में। तो यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया इसको। तो ये देखें इसको इसमें जूस में ऐड कर देंगे। इससे ये होगा कि जो जैम है वो थिक हो जाएगा और जैसे बाज़ार से हमें जैम मिलता है थिक सा जेली जेली की तरह का बना हुआ, वैसे ये सेट भी हो जाएगा और इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो ये इसमें ऐड कर दिया। अब इसको दोबारा से 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है 10 मिनट के लिए पकता रहे। तो ये देखें यहाँ पे अब ये अच्छी तरह से जो है कुक हो चुका है। तो इसको अब हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो फिर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में, जार में जो है आप इसको ऐड ऐड कर दें और डाल के इसको फ्रिज में रख दें। तो वैसे तो अब आजकल ठंडा मौसम है तो इसको दो से तीन घंटे के लिए आप बाहर भी रख दें तो ये सेट हो जाएगा। तो बिल्कुल तीन घंटे बाद जो है जैम वो सेट हो चुका था। तो मैंने फ्रिज में रखा था तीन घंटे के लिए। तो ये बिल्कुल अब जो है जैम जो है वो सेट है। तो अब इसको हम जो है ब्रेड पे लगा के देखेंगे कि इसका टेस्ट कैसा है और ये कैसा बना है। तो बहुत ही अच्छा बना था, टेस्ट भी बहुत अच्छा बना था। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सिंपल सी रेसिपी है और आसानी से बन जाता है घर में जैम। तो ये देखें मज़ेदार सा जैम जो है वो बिल्कुल तैयार है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी जो है वो आपको कैसी लगी।